Okay so hello welcome guys, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो के अंदर। हो सकता है गला मेरा थोड़ा सा बैठा होगा और आवाज आपको डिफरेंट लग रही होगी because सुबह से कास्टिंग कर रहा था। जस्ट मैंने अभी कास्टिंग खत्म की है, 12 बजे के आसपास का टाइम हो रहा है और मैं वीडियो बना रहा हूँ, सो प्लीज हल्का मैनेज कर लेना। आज की बेसिकली जो वीडियो है ये होने वाली है एक बहुत हॉट टॉपिक के ऊपर, जो कि है GE versus hydra. अब हम इस टॉपिक पर बात करेंगे। Now I am not giving my reviews और समथिंग, मैं बस बताने वाला हूँ कि क्या चीजें हुई हैं। आज का टीसी का मैच मैं कास्ट करता, वहां पे ड्रॉप क्लैश हुआ, but drop clash directly G and Hydra का नहीं हुआ। ड्रॉप क्लैश डायरेक्टली इन दोनों टीम्स का नहीं हुआ था। ड्रॉप क्लैश कैसे हुआ था कि hydra का ड्रॉप क्लैश हो गया था आरटीआर के साथ स्टालवर और कमिश्की की की तरफ, जहां पे आरटीआर के प्लेयर्स के साथ फाइट लिया, 3 प्लेयर्स को फिनिश कर दिया, एक अकेला प्लेयर बचा था जो कि था ईरोस। और इस अकेले प्लेयर ने बहुत ज्यादा बुरी तरीके से यहाँ पे hydra को तंग किया था क्योंकि 2 फिनिशर्स निकालते। तो यहीं से कंटिन्यू करते देखते हैं क्या होता है यहाँ से। इरोस ने बाहर निकल के थोड़ी सी डैमेज देने की कोशिश की थी hydra के प्लेयर्स को, और एक प्लेयर आगे आया था जो जिसको यहाँ पे डैमेज, लेजेंड मतलब जिनको अच्छा खासा डैमेज यहाँ पे पड़ा, और उसका फिर प्लेयर स्विच किया। और तुम देखो तुरंत प्लेयर स्विच किया, जैक्सन को आगे भेजा। अब ये टेक्निक जो hydra ने अभी की, ये टेक्निक hydra बाद में यूज नहीं करती। तुरंत इरोस ने क्या किया, M249 पे स्विच किया। अगर तुम देखोगे तो लाइन ऑफ फायर क्या, लाइन ऑफ फायर क्या ये है, इस एरिया, इस पूरे के पूरे में अगर कोई भी प्लेयर आता है, कुछ भी आता है, तो वो जरूर गोलियां खाएगा। और इस लाइन ऑफ फायर के अंदर hydra के दोनों प्लेयर चल के आ गए, ट्रेस किया, देखो जिगल कर रहा है इरोस, क्राउच क्राउच कर रहा है, हर एक चीज ऑन पॉइंट कर रहा है इरोस, बहुत बढ़िया तरीके से दोनों प्लेयर्स को डाउन किया। अब जब ये दो प्लेयर्स डाउन हुए, डैमेज तो दिया होगा, कॉल तो आई होगी कि हाँ यहाँ पे एचपी बहुत कम है। उस टाइम पे जो दो hydra के प्लेयर्स बचे थे उनको पुश करना चाहिए था। If I not wrong dynamite बचा था और पर्व बचा था, उनको यहाँ पे एक साथ पुश करना चाहिए दोनों प्लेयर्स को, उन्होंने नहीं किया। ये एक बहुत बड़ी गलती कर दी और इरोस ने हील अप कर दिया। इरोस को मौका मिल गया था फिर उसके बाद यहाँ पे हील अप कर लेने का, ठीक है। लास्ट में यहाँ पे दोनों प्लेयर्स फिर एंटर करते हैं एक साथ, लेकिन ये चीज अगर hydra पहले कर देती, दोनों प्लेयर्स एक साथ एंटर करते तो शायद यहाँ पे इरोस नहीं फिनिश कर पाता उन प्लेयर्स को जो कि नॉकआउट थे। hydra रोटेशन बहुत अच्छी है बट गन पावर हल्की सी यहाँ पे दिक्कत दे रही है। लेकिन जब ये सब कुछ होता है, जी के साथ तब तक फाइट नहीं होती, hydra एंड आरटीआर जब ये दो टीमें फाइट लेती थी तब जी एंटर करती है। मैंने एक्चुअली मायावी को मैसेज किया कि ऐसा क्यों हुआ, कैसे जी को पता चला कि यहाँ पे प्लेयर्स हैं, तो मायावी ने मुझे बताया कि जी जो थी वो हिल के एरियाज को ऑलरेडी होल्ड कर रही थी, हिल के एरियाज पर ऑलरेडी जी थी, उनको आवाज आई यहाँ पे फाइट लेने की, गन शॉट्स की आवाज आई, तो उन्होंने सोचा कि हम आगे पुश करें। इस वजह से जी को पता चला कि वो कैसे यहाँ पे है। ये मायावी ने मुझे बताया कि जी कैसे यहाँ तक आई। अब तुम अगर देखोगे तो hydra का एक प्लेयर डायनामाइट वो ओपन में आता है आईजीएल, और जैसे डायनामाइट ओपन में आता है यहाँ से मन्या उसको डाउन करता है। अब जैसे ही मन्या ने डाउन किया, तुम देखो टीम के कॉल आउट्स क्या होते हैं, मन्या पीछे आया वही कर लेने के लिए, जब तक प्लेयर्स ऑलरेडी रेडी थे, जब तक प्लेयर्स ऑलरेडी रेडी थे पुश करने के लिए। ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगी यहाँ पे जी की। और देखो अभी भी मन्या यहाँ पे कवर दे रहा है, मन्या अभी भी एडीएस दे रहा है, ठीक है, जब तक मैं व्हीकल्स ऑलरेडी आ चुके हैं, व्हीकल जब तक ऑलरेडी यहाँ पे पहुंच चुके हैं। अब अकेला पर्व बचा है, तीन तीन प्लेयर्स एक साथ चढ़ रहे हैं पर्व के ऊपर, एचपी पर्व की ऑलरेडी काफी कम है, निकलने के एरियाज कम है, तो यहाँ से बचना नामुमकिन था। हालांकि पर्व फिर भी नीचे वाले एरिया पे गया था, जो क्या होता है उसको बेसमेंट वाले एरिया होता है, बट उसके बाद डायरेक्टली जी एंटर कर गया। अच्छा, अब ये जो जी कर रही है एक साथ 1 2 3, एक साथ यहाँ पे जो 3 प्लेयर्स एंटर कर रहे हैं इस पर्टिकुलर पॉइंट पे एक बंदे पे, पर्व पे। ये चीज hydra को भी करनी चाहिए थी जब वहां पे वो आरटीआर साथ फाइट लेता, बट उन्होंने नहीं की थी। और वो हील अप कर ही रहा था, एक प्लेयर को आपने डाउन किया, जी अंदर आती है और फिनिश कर देती है। तो ये तो था पहला जो Erangle का मैच था, उसके अंदर क्या चीजें हुई। अब बात करते हैं दिन की दूसरी फाइट की जो कि मिरामार के ऊपर होती है। अब अगर तुम फर्क देखो, जी के दो प्लेयर्स यहाँ बैठे, दो प्लेयर्स यहाँ बैठे, तो आपस में एक दूसरे को कवर दे रहे हैं, लेकिन hydra के प्लेयर कहाँ बैठे हैं? बहुत दूर। लेजेंड यहाँ बैठा है बीच फाइट में, मतलब दोनों स्प्लिट्स के बीच में, और पर्व तो बहुत दूर बैठा हुआ था। उसका रोनी, अब देखो यहाँ पे hydra का एक और प्लेयर बचा था जो कि लेजेंड। अब लेजेंड यहाँ पे स्प्रे करता है, बट रोनी उसको पता था कि लेजेंड यहाँ है, ठीक है। ये देखो जैसे ही स्प्रे पड़ी, रिएक्शन टाइम समझना जरूर, स्प्रे पड़ी बस और तुरंत रोनी ने यहाँ पे ये देखो डैमेज देना शुरू कर दिया यूएमपी। बहुत बहुत तगड़ा रिएक्शन टाइम था ये। अब लेजेंड की एचपी बहुत कम हो चुकी है, रोनी की एचपी कम है, ठीक है, लेकिन जब तक ये चीज होती है तो लेजेंड की एचपी देखो, एचपी है कहां? एचपी है ही नहीं। सर्कल एक और बार डाउन करता है। सर्कल ने hydra के कितने, एक नहीं दो प्लेयर्स को hydra के सर्कल ने ही डाउन कर दिया, तो सर्कल ने बहुत तंग किया। ये देखो पव ने स्पॉट के जोकर को तुरंत नॉकआउट डाल दिया, तुरंत यहाँ पे नॉकआउट डाल दिया पव ने जोकर को, ठीक है। अब कर्व को पता है कि यहाँ पे प्लेयर्स तो होंगे, उसे इस चीज का अंदाजा है बहुत बढ़िया तरीके से, लेकिन यहाँ पे सामने भी प्लेयर्स उनको नॉकआउट दिख रहे हैं, सामने प्लेयर्स मतलब not knockout but बहुत कम अच्छी दिख रहे हैं। यहाँ से पर्व ने जोकर को फिनिश करके इसी डिप के अंदर रहने के डिसीजन है, ये एक गलत डिसीजन था। क्यों? प्लेयर्स की अच्छी बहुत कम थी, तुम सर्कल के बाहर बैठे हो, अगर यहाँ पे पर्व हील अप कर लेता, महज करो पर्व के पास फर्स्ट एड है, पर्व हील अप कर लेता, फर्स्ट एड भी उठाता इस क्रेट से और सीधा आगे बढ़ जाता, तो क्या यहाँ पे इन दो प्लेयर्स को नहीं पर्व डाउन कर सकता था? बड़े आराम से कर सकता था। क्यों? क्योंकि पर्व के पास एक तो हाइट एडवांटेज था, दूसरा इन प्लेयर्स की एचपी कम थी, तीसरा ये प्लेयर्स हील अप कर रहे थे, they were applying the booster, they were applying the healings, बड़े आराम से डाउन कर सकते थे। एक इजी टारगेट रहते ये प्लेयर्स, बचता सिर्फ एक रोनी जो कि दिक्कत दे सकता था। बट पर्व यहाँ पे क्या करता है वो देखो, पर्व प्रोन कर जाता है, कहते हैं ना वो रीसेट होना कि लेट गया, हीलिंग यहाँ पे लेने की कोशिश कर, जब तक ये चीजें होती है जी के प्लेयर्स हील अप हो जाते हैं। ये देखो जी के प्लेयर्स हील अप हो गए, जब तक पर्व यहाँ पे स्मोक वॉल क्रिएट कर अपने बचने के लिए, हील अप करने के लिए, तब तक तीनों प्लेयर एक साथ आ जाएंगे। अब पर्व का एम स्टिल काफी बढ़िया था, उसने पहले प्लेयर के ऊपर एडीएस रखा जरूर, लेकिन मन्या है यहाँ पे, रोनी है यहाँ पे, और तीन तरह से स्प्रे पड़ेंगी, तो लाइन ऑफ फायर के बीच से बचना नामुमकिन है। दोनों बार यही चीज हुई hydra के साथ, Erangle में भी मिरामार में भी लाइन ऑफ फायर के बीच में आ गए, एक बार आरटीआर के प्लेयर के, एक बार अभी जी के, कि भाई तीन प्लेयर्स एक साथ अलग अलग मल्टीपल एंगल से मारते। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही गाइस, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना एंड कमेंट सेक्शन में बताओ तुम्हें क्या लगता है ये ड्रॉप क्लैश का जो कंट्रोवर्सी चल रही है, ड्रॉप क्लैश का जो सीन चल रहा है, क्या होने वाला है, कौन कहां उतरने वाला है। क्योंकि अभी के लिए अगर हम बात करें तो कुछ लोग बोल रहे थे कि यहाँ पे hydra जो है वो यासनाया में उतरी थी तो जी फाइट लेती, बट hydra इस बार यासनाया में नहीं उतरी टीसी वाले मैच में, तब भी जी ने फाइट ली। तो उसे माइवी ने एक्सप्लेन किया कि भाई हम हिल्स पे बैठे थे तो हमें वॉइस आई, तो हम जाके फिनिश निकालने लग गए। What do you think, क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, बताओ कमेंट सेक्शन में।